नमस्कार दोस्तों, 7 जुलाई 2021 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। देखते हैं आज कौन-कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स डिस्कस करेंगे। पहला आर्टिकल है Venezuela reflections on the Carabobo. देखिए, कराबोबो से ज्यादा कंफ्यूज मत होइएगा, कराबोबो एक स्टेट है वेनेजुएला का और ये वही जगह है जहां पे साइमन बोलिवार ने battlefcarabobo में स्पेनिश फोर्सेस को हराया था। आपको पता होना चाहिए कि ये जो यूरोपियन कॉलोनियल कंट्रीज थी, स्पेन हो गई, यूके हो गई, फ्रांस हो गई, उन्होंने पूरी दुनिया में राज किया। तो स्पेन काफी हद तक साउथ अमेरिका में बहुत बड़े इलाके पे राज करता था। एक समय पे पूरा का पूरा जो South African continent, South American continent है ना, ये भी कॉलोनियल ऑक्यूपेशन के अंदर था और यहाँ पे भी एक बहुत बड़ा मूवमेंट चला है अपने आप को आजाद करने के लिए। तो इस पर्टिकुलर एडिटोरियल में ये व्यू पॉइंट दिया जा रहा है कि क्या ये जो साउथ अमेरिका की अलग-अलग कंट्रीज हैं, क्या ये आज फ्री हैं? क्या आज भी यहाँ पे जरूरत से ज्यादा इंटरफेरेंस हो रहा है? इस पर्टिकुलर आर्टिकल में यही बताया जा रहा है कि जब यूरोपियन कॉलोनियल पावर स्पेन जैसी साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट से बाहर निकल गई, उसके बाद एक मुनरो डॉक्ट्रिन आई और उस मुनरो डॉक्ट्रिन के बाद से आप देखोगे कि यूएस का एक्सेसिव इंटरफेरेंस वेनेजुएला और बाकी साउथ अमेरिकन स्टेट्स में बढ़ गया है। तो बस यही व्यू पॉइंट दिया जा रहा है कि क्या सच में साउथ अमेरिकन जो कंट्रीज हैं वो फ्री हैं, क्या सच में वो आजाद हैं? तो इसको देखेंगे, अच्छा आर्टिकल है, मैं बोलूंगा। फिर नेक्स्ट बात की जा रही है कल्चरल जेनोसाइड की। ये एक बड़ा ही यूनिक आर्टिकल है। एक्चुअली में अगर आप देखो तो कनाडा में एक बहुत बड़ा ग्रुप है इंडिजीनियस कम्युनिटीज का। ओके, इन इंडिजीनियस कम्युनिटीज में मेतीस, फिर जो इंडियंस हैं वहां के, ओके, इंडियंस मतलब हमारे जैसे इंडियंस मत समझिएगा, एबोरिजिनल ट्राइब्स होती हैं ना, जो बिल्कुल ही बीहड़ इलाकों में रहती हैं, जैसे हमारे यहाँ पे पीवीटीजीज होते हैं, उसी तरीके से कनाडा में आपकी पीवीटीजीज मतलब प्रिमिटिव वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप। मैं कभी-कभी शॉर्ट फॉर्म बोल देता हूं तो हो सकता है आपको लगा हो कि क्या बोल रहा हूं, फुल फॉर्म भी बता दे रहा हूं। तो इसी प्रकार से बहुत सारी एबोरिजिनल ट्राइब्स हैं, इंडिजीनियस ट्राइब्स हैं कनाडा की। ये वो लोग हैं जब कनाडा के कॉलोनाइजेशन, मतलब जब व्हाइट पीपल जाके कनाडा के इस कंट्री में रह रहे थे, उस समय पे बहुत पहले से ही जो बिल्कुल ही फॉरेस्ट कम्युनिटीज थी, एबोरिजिनल ट्राइब्स थी, वो है वहां के इंडिजीनियस पीपल। अगर 2016 के स्टैटिस्टिक्स देखा जाए तो लगभग 16,73,000 इंडिजीनियस पीपल हैं आपके कनाडा में। ये लगभग 4.9% है कनाडा की आबादी के, लमसम 5% है कनाडा की आबादी के। अब इनके खिलाफ एक बहुत लंबा कल्चरल जेनोसाइड चला है कनाडा के अंदर। उसके लिए कहीं ना कहीं कनाडा के जो प्राइम मिनिस्टर हैं जस्टिन ट्रूडो साहब, उन्होंने माफी भी मांगी है। कुछ कमीशंस भी सेटअप किए गए हैं कनाडा के अंदर। लेकिन रिसेंटली कुछ कमीशंस ने यह भी फाइंड किया है कि भाई एक्चुअली में जो कल्चरल जेनोसाइड हुआ है इन इंडिजीनियस कम्युनिटीज का, ये बहुत ज्यादा है। और जो भी अलग-अलग कमीशन बैठाए गए कनाडा में, इन्होंने जो नंबर दिया है इंडिजीनियस कम्युनिटी की मौतों का, वो कम दिया है। तो इसके रिस्पेक्ट में एक व्यू पॉइंट छपा, इसको देखेंगे। ये भी एक अच्छा और एक नया टॉपिक है, इसके बारे में ज्यादा पहले बात नहीं की। फिर फादर स्टैन स्वामी, ये जीसस प्रिस्ट थे, चले गए, ठीक है, काफी लंबे समय से न्यूज में थे। अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट के चलते इनको जेल में बंद करके रखा था, इनको बेल नहीं दी गई थी और फाइनली इनकी हॉस्पिटल में ही मृत्यु हो गई। कल इस न्यूज को मैंने कवर किया था, आज इसके रिस्पेक्ट में एक व्यू पॉइंट छपा है, इस व्यू पॉइंट को देखेंगे।
और नेक्स्ट एक ही आर्टिकल मैं और आज आपके साथ डिस्कस कर पाऊंगा। मेंटल हेल्थ केयर के बारे में मैंने पहले भी बात की है, यहाँ पे भी एक आर्टिकल छपा है, कुछ दो तीन पॉइंट्स एक्स्ट्रा है, किसी शॉर्ट के थ्रू या किसी छोटी वीडियो के थ्रू आपको बता दूंगा। अनपैकिंग चाइनाज गेम प्लान, ये एक अच्छा व्यू पॉइंट है। देखिए चाइना के रिस्पेक्ट में इंडिया चाइना के बॉर्डर पे क्या चल रहा है, अगर आप बहुत ध्यान से देखो ना तो किसी का उसके ऊपर ध्यान नहीं जा रहा है। अब एक तो कोरोना की भी क्राइसिस आ गई, दूसरा बहुत से और मुद्दे उठ गए इंडिया के अंदर, तो इंडिया और चाइना के बॉर्डर पे क्या हो रहा है इसके ऊपर लोगों का ध्यान ही नहीं जा रहा है, समझ गए। और इंडिया चाइना के बॉर्डर पे इस समय पे हालात बहुत खराब है। चाइना जैसा कि आपको पता है कि धोखेबाज टाइप की कंट्री है, उसका कोई मान धर्म ईमान कुछ भी नहीं है। तो अब सुनने में ये आ रहा है, और मैं आपको बता दूं ये आर्टिकल बहुत रिस्पेक्टेड पर्सनालिटी ने लिखा है, मनमोहन बहादुर साहब ने लिखा है, ये रिटायर्ड एयर वाइस मार्शल है। इनका ये बोलना है कि चाइना तिब्बत की साइड पे बहुत सारा एयर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहा है। देखिए लैंड पे रोड, रेल, इस प्रकार के इंफ्रास्ट्रक्चर की न्यूज अक्सर कराती रहती है। खासकर रोड नेटवर्क तो चाइना की तरफ का भी बहुत स्ट्रांग है और इंडिया ने अपने तरफ का भी बहुत स्ट्रांग कर लिया है। और देखा जाए तो चाइना की तरफ यानी तिब्बत की साइड पे जो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज था व्हेन कंपेयर टू इंडिया, वो था एयर इंफ्रास्ट्रक्चर को लेके। एक तो तिब्बत आपको पता है कि एक प्लेट्यू है, ऊंचाई पे जाके एक प्लेन है, उस प्लेट्यू के ऊपर एयर स्ट्रिप्स बना पाना थोड़ा मुश्किल है। तिब्बत में जो भी एयर स्ट्रिप्स थी वो एक दूसरे से बहुत दूर थी, एयर शेल्टर्स कम थे। तो इंडिया के साथ निगोशिएट करके at the same point of time China पीछे से अपने एयर इंफ्रास्ट्रक्चर को बहुत स्ट्रांग कर रहा है ताकि इंडियन एयरफोर्स के सामने जो उसका डिसएडवांटेज है वो जल्दी से जल्दी हट जाए। और ये चाइना क्यों कर रहा है, एक्चुअली में इस तिब्बतन प्लेट्यू में चाइना की मोडस ऑपरेंडी क्या है, एक्चुअली में चाइना क्या अचीव करना चाहता है, इस चीज को, इस व्यू पॉइंट को हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। एक अच्छा आर्टिकल, एक अच्छा व्यू पॉइंट है, तो इसको देखेंगे। ओवरऑल ये तो आपको पता ही है कि अब इंडिया चाइना बॉर्डर पे क्या चल रहा है, ये काफी पुराना हो गया है, लोग ज्यादा इसके बारे में सोच भी नहीं रहे और सरकार इसके बारे में ज्यादा बता भी नहीं रही है। ऑब्वियसली बात, अब सरकार तो देखिए नहीं बताएगी, थोड़ा सा सेंसिटिव इशू है। इस प्रकार के इशू से लोग क्या करते हैं कि अपना ओपिनियन बनाने लगते हैं और ये बोलने लगते हैं कि चाइना को खदेड़ दो, वो भी देखिए प्रैक्टिकल पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे मनमोहन बहादुर साहब क्या बोल रहे हैं इसको देखेंगे। तो ये चार आर्टिकल्स ही हैं आज मेन, इनको हम लोग देखेंगे। इसके अलावा हमारे मेंबर्स का स्वागत कर लेते हैं, देखते हैं किसने किसने हमको ज्वाइन किया है। तो वियान सचिन मस्ती ने हमको ज्वाइन किया है, आयुषी चतुर्वेदी ने हमको ज्वाइन किया है, चौधरी सरिता दास ने हमको ज्वाइन किया है और हिरंजन विश्वास ने हमको ज्वाइन किया है। तो Viyan Sachin, Ayushi, Chaudhary Sarita Das and Hiranjan Biswas, I welcome you all to my channel as a member. Thank you so much guys for your continued support. I hope आपको मेरे चैनल से मदद ही मिल रही होगी, तभी आप लोग ज्वाइन कर रहे हो। उसके साथ साथ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। जो ज्वाइन नहीं कर पा रहे हैं, आपसे ही एक रिक्वेस्ट है कि भाई आप ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए।
जो इस तरीके की वीडियोस देखते हैं उनसे आप सब्सक्राइब करवा भी सकते हैं, उनको वीडियोस रिकमेंड भी कर सकते हैं। एक और चीज़, वैसे तो मैं कोशिश करता हूँ कि मैं अपने इस एडिटोरियल को जल्दी लेके आऊँ, आज थोड़ा लेट हो गया। कभी-कभी क्या होता है कि रात में दो तीन चार बज जाते हैं वीडियोस बनाते बनाते, तो फिर सुबह उठना मुश्किल हो जाता है, तो वीडियोस थोड़ा लेट हो जाता है। जैसे कि अभी साढ़े बारह के लगभग आपको ये editorial Discussion मिला है। कभी-कभी मैं साढ़े दस तक भी अपलोड कर देता हूँ, कभी-कभी बहुत ही कम ऐसा होता है दस बजे भी हो जाता है, तो थोड़ा सा बेयर विद मी। प्रीलिम्स के बाद मैं कोशिश करूंगा कि ये जो एडिटोरियल की टाइमिंग है ये थोड़ा जल्दी कर दूं, नौ बजे तक कर दूं। उसका रीज़न है कि प्रीलिम्स तक मैं सिलेबस खत्म कर दूंगा, तो प्रीलिम्स के बाद शायद मेरे पास थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम होगा। ओके, तो शुरुआत करते हैं यहाँ पे आर्टिकल से। पहला article, Venezuela's reflections on the Carabobo. 200 years after a geopolitical campaign, South American states still struggle to be independent. 24 जून 1821 को साइमन बोलिवार, और साइमन बोलिवार मैं आपको बता दूं हीरो हैं ये साउथ अमेरिका के अंदर। यहाँ पे इंडिया में या फिर यूरोप वगैरह में हो सकता है साइमन बोलिवार, यूरोप में तो खैर बात होती है क्योंकि यूरोपियन पावर्स को ही खदेड़ा था वापस साइमन बोलिवार ने, लेकिन हम लोग ज़्यादा उनके बारे में नहीं सुनते हैं। 24 जून 1821 को साइमन बोलिवार जो कि ग्रेट लिबरेटर था, उसने अपनी फोर्सेस को लीड किया और स्पेनिश आर्मी को खदेड़ दिया battlefcarabobo में। एक सीरियल है नार्कोस, पाब्लो एस्कोबार पे बेस्ड है। अगर आप में से किसी ने नेटफ्लिक्स पे नार्कोस देखा हो तो उसमें एक इंसर्जेंट ग्रुप होता है जो कि पाब्लो एस्कोबार को जाके साइमन बोलिवार की तलवार गिफ्ट करता है। तो उससे आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि जो नार्कोस सीरियल है वो साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट का जो कोलंबिया देश है वहां के उस पर आधारित था। तो मतलब बेसिकली आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि Simon Bolivar is actually very famous in South America. South America के लिबरेटर की तरह देखा जाता है उसको। battlefcarabobo में उसने स्पेनिश आर्मी को पीछे ढकेल दिया था और उसके बाद जितना भी कॉलोनियल कंट्रीज थी जो कि साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट के ऊपर कब्जा कर रही थी, इनका डिमाइस, इनका डाउनफॉल शुरू हो गया था। और धीरे-धीरे करके आप देखोगे कि साउथ अमेरिकन जो देश थे वो आज़ाद होने शुरू हो गए थे। पांच दिन बाद आप देखोगे कि जो काराकास नाम का शहर है उसमें साइमन बोलिवार ने एंट्री मारी। ओके, अभी भी साउथ अमेरिका में बहुत जगहों पे स्पेनिश राज था, लेकिन स्पेनिश मोनार्ची को भी अभी धीरे-धीरे समझ में आने लगा था कि शायद इनसे जीत नहीं पाएंगे, ये लोग अपनी कंट्री को लिबरेट करवा ही लेंगे। फिर उसके बाद आप देखोगे कि बहुत से और बैटल्स हुए, जैसे बैटल ऑफ पिचिंचा हुआ 24 मई 1822 को, उसमें भी कहीं ना कहीं बोलिवार के कॉमरेड्स को ही सक्सेस मिली। बोलिवार अपने साथियों के साथ मिला सुसूटा नाम के शहर में और इसने बोला कि एक नया संविधान बनाएंगे और इसको यहाँ पे प्रेसिडेंट बनाया गया। बोलिवार, साइमन बोलिवार इतना फेमस है कि इसके नाम पे ही एक कंट्री पड़ी है साउथ अमेरिका की जिसका नाम है बोलीविया। बोलीविया साइमन बोलिवार के नाम पे ही पड़ा है नाम। ओके, तो अब आप समझ सकते हो कि ये इन्फो क्यों दी जा रही है, ये बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन क्यों दी जा रही है? ये बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन इसलिए दी जा रही है क्योंकि आपको ये बताने की कोशिश कर रहा है ये ऑथर कि भाई देखिए एक समय पे साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में भी कॉलोनियलिज्म था और उस कॉलोनियलिज्म के अगेंस्ट कुछ लीडर सामने आए और लड़ाई की, जैसे कि साइमन बोलिवार था। और उसके बाद फाइनली इन कॉलोनियल फोर्सेस को आपका पूरे के पूरे साउथ अमेरिका से, वेनेजुएला से, कोलंबिया से बाहर खदेड़ दिया। लेकिन क्या इन सब चीजों के बाद भी आज की डेट में ये जो साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट है इसकी सारी कंट्रीज पूरी तरीके से इंडिपेंडेंट है? कि अगर आप देखो तो कैराकास के पास में स्पेनिश आर्मीज को बोलिवार की आर्मीज ने हराया और फिर ग्रैंड कोलंबिया में से दो देश निकले, एक तो कोलंबिया निकला और एक वेनेजुएला निकला। बाद में आप देखोगे कि बोलीविया भी बनेगा। तो ओवरऑल साउथ अमेरिका की इंडिपेंडेंस के लिए जो काराबोबो का वॉर था, जो कि साइमन बोलिवार ने जीता था, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था। आप कह सकते हो कि this was the start of South American independence. अब कैराबोबो के वॉर को 200 साल बीत चुके हैं। कैराबोबो का वॉर 1821 में हुआ था, जैसा कि हमने देखा, और अब उसको 200 साल बीत चुके हैं, 2021 चल रहा है। क्या 2021 में ये साउथ अमेरिकन स्टेट्स पूरी तरीके से इंडिपेंडेंट है? ऐसा दिख तो नहीं रहा है। अगर आप वेनेजुएला की बात करें तो वेनेजुएला के हालात अलग ही खराब है। यूनाइटेड स्टेट्स और वेनेजुएला के बीच का जो पंगा है लंबे समय पे चल रहा है, और यूनाइटेड स्टेट्स की जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो ऐसे बहुत से सीरियल्स और मूवीज बनाती है जहां पे उनके एजेंट्स जाते हैं और वेनेजुएला में उनके प्रेसिडेंट को वगैरह को मार देते हैं। ऐसे बहुत से आप देखोगे ये नेटफ्लिक्स पे शोज पड़े हुए हैं। मतलब कि ओवरऑल अमेरिका वर्सेस वेनेजुएला चल ही रहा है। वेनेजुएला सीरिया की तरह ही एक वॉर जोन बन गया है, बस सीरिया जितने बुरे हालात नहीं है, लोग सड़कों पे नहीं लड़ रहे हैं वेनेजुएला के, बट वेनेजुएला में पावर गेम चल रहा है। जो उनका करंट रेनिंग प्रेसिडेंट है उसको रशिया सपोर्ट कर रहा है और उसके अपोजिशन लीडर को यूएस सपोर्ट कर रहा है। यूएस कोई बहुत भला नहीं चाहता है वेनेजुएला का, बट ओवरऑल शायद यूएस अपने पावर गेम्स को वेनेजुएला के अंदर खत्म भी नहीं करना चाहता है। लंबे समय से यूएस ने सैंक्शंस इंपोज कर रखे हैं वेनेजुएलन लोगों के ऊपर। इनफैक्ट रिसेंट तो हद ही तब हो गई जब यूएस सरकार ने कोवैक्स अलायंस के थ्रू जो वैक्सीन्स जानी थी वेनेजुएला के पास उसके ऊपर भी रोक लगा दी। तो ये तो काम बड़ा गड़बड़ कर रखा है। यूएस सैंक्शंस ने कहीं ना कहीं वेनेजुएला की ओवरऑल हेल्थ सेक्टर पे, कॉमर्शियल और बिजनेस सेक्टर पे भी इंपैक्ट डाला है। अब वेनेजुएला दूसरी कंट्रीज के साथ कॉमर्शियल रिलेशंस नहीं रख सकता, अपना तेल दूसरी कंट्रीज को नहीं भेज सकता, वेनेजुएला के अंदर वैक्सीन्स पहुंचने में परेशानी हो रही। ओवरऑल वेनेजुएला के ऊपर बहुत सारे चेक्स एंड बैलेंसेस लगा रखे हैं यूनाइटेड स्टेट्स ने, उसके ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट पे। अच्छा, यूएस इस, इस तरीके की यूनिलैटरल सैंक्शंस कैसे लगा पाता है? आपको पता होना चाहिए कि दुनिया भर में जो भी ट्रेड होता है उसमें एक करेंसी डोमिनेंट है, जैसे कि यूएस डॉलर्स। दुनिया भर में जहां पे भी जो कंट्रीज भी ट्रेड कर रही होती है ना आपस में, उनकी इनवॉइस आप उठा के देखोगे ना, 80 से 90% इनवॉइस में आपको यूएस डॉलर नजर आएगा। यूएस के बिजनेसेस पूरी दुनिया में ऑपरेट करते हैं, यूएस की कंपनीज पूरी दुनिया में ऑपरेट करती हैं, इंटरनेशनल फाइनेंशियल सिस्टम्स में यूएस की चलती है, और इसी के लिए यूएस के जो सैंक्शंस होते हैं ना वो काफी इफेक्टिव होते हैं। अगर वेनेजुएला की लोकेशन देखें हम लोग ये देखिए हमको वेनेजुएला का नक्शा नजर आ रहा है। थोड़ा सा मैं अगर इसको जूम कर दूं तो आपको यहाँ पे वेनेजुएला दिख रहा है। वेनेजुएला किसके किसके साथ बॉर्डर लगा रहा है, लैंड बॉर्डर बता रहा हूँ, मैरीटाइम बॉर्डर वेनेजुएला का बहुत सी कंट्रीज के साथ लगता है। और वेनेजुएला का ये रहा वो कैराकास शहर, ये आपको कैराकास दिख रहा है ना, ओके। तो ये कैराकास अक्सर कर काफी न्यूज में रहता है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। ये क्यूक्यूटा शहर भी अभी आपका मैंने डिस्कस किया था। तो ओवरऑल इस वेनेजुएला की बाउंड्री तीन कंट्री से लग रही, लैंड बाउंड्री की बात कर रहा हूँ, मैरीटाइम बॉर्डर बहुत सी कंट्रीज की टेरिटरीज के साथ लगता है आपका वेनेजुएला का। तो लैंड बॉर्डर लगता है वेनेजुएला का कोलंबिया के साथ, और साउथ में आप देखोगे तो एक बहुत बड़ा वेनेजुएला का बॉर्डर ब्राजील के साथ है, और ईस्ट में देखेंगे तो ये जो गोयाना नाम की कंट्री है इसके साथ वेनेजुएला का बॉर्डर लगता है। अब ओवरऑल तो वैसे आपके लिए कोलंबिया का बॉर्डर भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो कोलंबिया का बॉर्डर वेनेजुएला के साथ, ब्राजील के साथ, पेरू के साथ और इक्वाडोर के साथ लग रहा है, और इधर पनामा सिटी के साथ भी आपको कोलंबिया का बॉर्डर लग रहा है। ठीक है भाई, तो ये बॉर्डर हमने देख लिया एक बार। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि वेनेजुएला के ऊपर बड़े जबरदस्त यूनिलैटरल सैंक्शंस लगे हुए हैं, जिसके चलते बड़ा मुश्किल हो गया है वेनेजुएला का ऑपरेट कर पाना। अब समझते हैं कि यूएस की एंट्री साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में हुई कैसी, वेनेजुएला में हुई कैसे। तो हुआ ये कि जब स्पेनिश आर्मीज को साइमन बोलिवर ने हरा दिया, तब यूएस की एंट्री होगी इस पूरी के पूरे आपके साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में। और मैं आपको एक और बात बता दूं, वैसे तो ये जो साइमन बोलिवार था ये वेनेजुएलन था, लेकिन आप इस नक्शे को देखिए, ग्रैंड कोलंबिया दिख रहा है आपको यहाँ पे। इस पूरे इलाके में साइमन बोलिवर का राज था, यानी ये Panama City, Colombia, Venezuela, Guyana का थोड़ा इलाका, ब्राजील का थोड़ा इलाका, पेरू का थोड़ा इलाका, इक्वाडोर का थोड़ा इलाका, ये पूरे इलाके पे चलती थी आपकी साइमन बोलिवार की। ये बात कर रहा हूं मैं 1821 1823 की। उस समय पे ग्रैंड कोलंबिया हुआ करता था, बाद में तो टूट के छोटी छोटी कंट्रीज यहाँ पे निकली हैं, समझ गए। ग्रैंड कोलंबिया जैसा कि मैंने आपको बताया था, बाद में वेनेजुएला और कोलंबिया में टूटा था बहुत बड़ा हिस्सा। तो ओवरऑल एक बहुत बड़े इलाके पे आपका साइमन बोलिवार का राज था। अपने समय पे साइमन बोलिवार बाप हुआ करता था। जब यहां से स्पेनिश फोर्सेस खदेड़ दी जाएंगी साइमन बोलिवार की आर्मी के द्वारा, उसके बाद एंट्री होगी यूएस की। उस समय पे यूएस प्रेसिडेंट कौन थे? जेम्स मुनरो। अब आपको समझना पड़ेगा कि यूएस यहां एंट्री जरूर मार रहा था, पर उस समय पे यूएस इतनी बड़ी ताकत नहीं था। जेम्स मुनरो ने 2 दिसंबर 1823 को मुनरो डॉक्ट्रिन बनाई। अब ये क्या है मुनरो डॉक्ट्रिन? मुनरो डॉक्ट्रिन में बोला गया कि जो यूरोपियन पावर्स हैं ये चूंकि अब साउथ अमेरिका से बाहर निकल गई हैं, तो अब ये जो कॉन्टिनेंटल स्टेबिलिटी है, कॉन्टिनेंटल स्टेबिलिटी मतलब साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट की जो स्टेबिलिटी है, और एक तरीके से यहाँ पे ये जो मुनरो था यूएस का प्रेसिडेंट, वो नॉर्थ अमेरिका को और साउथ अमेरिका को मिला के दिखाने की कोशिश कर रहा था, और ओवरऑल एज अ प्रेसिडेंट वो अपनी धाक जमाने की कोशिश कर रहा था। नॉर्थ अमेरिका की तो देखिए धाक थी ही, नॉर्थ अमेरिका की जो कंट्री है मैक्सिको, यूएसए और कनाडा में, साउथ अमेरिका के इलाके पे भी धाक जमाना चाहता था, और यूरोपियन पावर्स को थोड़ा बाहर खदेड़ने का मूड था।
उस समय पे यूएस यूरोप में भी एक स्ट्रेटेजिक आप कह सकते हो पुशबैक तो था ही। तो ओवरऑल कॉन्टिनेंटल स्टेबिलिटी को गारंटी किया मुनरो डॉक्ट्रिन के थ्रू। जेम्स मुनरो ने बोला कि भाई हम मदद करेंगे यहाँ पे किसकी, साउथ अमेरिका में जो नई ग्रैंड कोलंबिया बना है आपका साइमन बोलिवार की। अब उस समय पे यूएस के पास ना तगड़ी टेक्नोलॉजी थी और ना ही तगड़ी मिलिट्री थी। धीरे धीरे यूएस की टेक्नोलॉजी और मिलिट्री आगे बढ़ रही थी। क्योंकि शुरू शुरू में यूएस ने बोला था कि हम मदद करेंगे साउथ अमेरिका की, तो ये साइमन बोलिवार को भी लगा कि चलो ठीक है मदद आ रही है तो क्या बुरा है। ओके, 1898 में अभी भी आप देखोगे कुछ जगहें थी इसके आसपास के इलाके में, जैसे क्यूबा में, पोर्टो रिको में, जहां पे कुछ हद तक स्पेनिश कॉलोनियलिज्म था, उनको भी उखाड़ फेंका यूएस ने। और क्यूबा और पोर्टो रिको पे यूएस की काफी चलने लगी। और क्यूबा के साथ तो यूएस का क्या बवाल है ये आज के डेट में आप देख ही रहे हो। आज तक यूएस ने क्यूबा के ऊपर सैंक्शंस लगा रखे हैं, बीच में हटे फिर लगे, इस तरीके की चीजें चलती रहती हैं। ओवरऑल आप देखोगे कि Subsequently, US President Theodore Roosevelt, in his corollary to Monroe's Doctrine 1904, said that US would exercise its influence over the Americas. Military invasions from Nicaragua to Panama in 1989 and coups from Guatemala 1954 to Bolivia 2019 brought Monroe's speech into the world. क्या कहने की कोशिश की जा रही है? 1823 में मुनरो जो कि प्रेसिडेंट थे आपके यूएसए के, उन्होंने अपने आप को इन्वॉल्व करना शुरू किया साउथ अमेरिका की पॉलिटिक्स में। और उसके बाद से जो भी अमेरिका का राष्ट्रपति आया है, जैसे जैसे अमेरिका स्ट्रांग होता गया है, उसका इंटरफेरेंस साउथ अमेरिकन कंटिनेंट में बढ़ता ही गया है, कम नहीं हुआ है। तो निकारागुआ और पनामा में मिलिट्री इन्वेजन भी कहीं ना कहीं यूएस सपोर्टेड थे। गुआटेमाला में जब कूप हुआ, मिलिट्री तक था, पलट हुआ उन्नीस सौ चौवन में, तब भी यूएस इन्वॉल्व था। बोलीविया में जो प्रोटेस्ट हुए अभी रिसेंटली 2019 में, इसमें भी कहीं ना कहीं यूएस इन्वॉल्व है। तो ओवरऑल यहाँ पे क्या बताया जा रहा है? बताया यही जा रहा है कि भले ही यूएसए दुनिया भर में डेमोक्रेसी को सिखाता फिरता हो, लेकिन अपने इंटरनेशनल रिलेशंस में ये दूसरे कंट्रीज के इंटरनल पॉलिटिक्स में बहुत घुसते हैं। और इसका एप्ट एग्जांपल है South American countries, Bolivia, Venezuela, Colombia, इस तरह की। और कोलंबिया के साथ तो एक स्पेसिफिक पंगा था यूएस का। पाब्लो एस्कोबार भर भर के ड्रग्स भेजा करता था अमेरिका के अंदर और वो अमेरिका के मार्केट्स में घुसते थे। तो ये जो आपकी डीईए थी, जो अमेरिका की जो सबसे important anti drug enforcement agency थी, वो आपकी पूरी पूरी कोलंबिया में एक्टिव रहती थी, आसपास की कंट्रीज में एक्टिव रहती थी। तो बहुत लंबे समय तक तो अमेरिका इसके चक्कर में साउथ अमेरिका में घुसा रहा कि तुम्हारे यहाँ से हमारे पास ड्रग्स आ रहे हैं तो हम आने नहीं देंगे। फिर आप रिसेंटली देखोगे कि 2013 में US secretary of state John Kerry ने बोला कि भैया मुनरो डॉक्ट्रिन खत्म है। कहने मतलब यह है कि जॉन केरी कहने की कोशिश कर रहे थे कि हम अब इंटरफेयर नहीं कर रहे हैं आपके साउथ अमेरिका के इंटरनल मुद्दों में, लेकिन कहीं ना कहीं वो इंटरफेयर कर रहे थे।
होंडुरस में उससे चार साल पहले 2009 में यूएस ने कूप करवाया था और यूएस कूप बोलीविया में हुआ उसके बाद में 2019 में। तो कुल मिला के आप देखोगे, चाहे प्रेसिडेंट बराक ओबामा हो, चाहे वाइस प्रेसिडेंट जो बाइडन के अंदर कैरी के काम करने की बात हो, चाहे अभी जो बाइडन की आप बात कर लो, रिसेंटली जो बाइडन मिस्टर यूएस प्रेसिडेंट है, इन्होंने बोला है कि भैया कोई मूड नहीं है मुनरो डॉक्ट्रिन हटाने का। बोलीविया के लीगल प्रोसेसेस में अभी भी अमेरिका इंटरफेयर कर रहा है और जो सीआईए की एजेंट है ना लीजा कैना, इनको पेरू एम्बेसडर बना के भेजा गया है और वेनेजुएला के ऊपर बाइडन ने तगड़े सैंक्शंस लगा रखे हैं। तो किसी भी प्रकार का कोई पॉलिसी शिफ्ट नहीं है। अभी भी साउथ अमेरिका के अंदर यूएस बहुत प्रोएक्टिवली इंटरफेयर कर रहा है। और देखिए इसका बहुत नुकसान हुआ है वेनेजुएला को। वेनेजुएला की सैंक्शन से पहले जो इनकम थी, उस इनकम का केवल एक प्रतिशत बचा है वेनेजुएला के पास। मतलब वेनेजुएला के पास अगर 100 परसेंट रेवेन्यू आ रहा था तो 99 परसेंट रेवेन्यू उनका कम हो गया है। और प्री सैंक्शन से पहले, यानी वेनेजुएला पे जब सैंक्शन लगे तो उससे पहले जितनी वेनेजुएला के पास कमाई थी, अब उनकी कमाई केवल एक प्रतिशत रह गई है। हालत बहुत खराब है इन यूएस सैंक्शंस के चलते। वेनेजुएला के अंदर electricity, water, fuel, gas, food, medicine, हर चीज की कमी है। 25 लाख वेनेजुएलन्स फूड इनसिक्योरिटी से गुजर रहे हैं। इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन 20 प्रतिशत कम हो गया है। ओवरऑल वेनेजुएला का 6 billion dollar UK, Portuguese, United States की बैंक में पड़ा है, लेकिन चूंकि यूएसए ने सैंक्शंस लगा दिए हैं तो वो पैसा फ्रीज हो गया है और वेनेजुएला की सरकार उसको इस्तेमाल नहीं कर सकती किसी भी चीज के लिए। तो इस प्रकार के कोअर्सिव मिलिट्री एक्शंस के चलते वेनेजुएला को लगातार दबा रहा है कौन? यूएसए। ये बात यहाँ पे बताई गई। अच्छा, ये पीडीएफ अगर आपको चाहिए ना दोस्तों, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, आप टेलीग्राम ज्वाइन करके इस पीडीएफ को ले सकते हैं। मैं पीडीएफ अपडेट कर दूंगा इस लेक्चर के बाद ही। नेक्स्ट बात करते हैं कल्चरल जेनोसाइड की। Canada should ensure justice for indigenous community who suffered systematic violence. क्या बताया जा रहा है यहाँ पे? जैसा कि मैंने आपको बताया कि 2016 के स्टैटिस्टिक्स के हिसाब से लगभग 16 लाख, साढ़े सोलह लाख लोग इंडिजीनियस कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं कनाडा के अंदर, जो कि कनाडा की आबादी का लगभग चार दशमलव नौ पांच प्रतिशत है। अभी क्या हुआ है कि भाई जून में एक कॉवेसिस फर्स्ट नेशन नाम का एक इंडिजीनियस ऑर्गेनाइजेशन है, कनाडा की सैस्काचेवन प्रोविंस में एक रेजिडेंशियल स्कूल हुआ करता था। उस रेजिडेंशियल स्कूल में 751 अनमार्क्ड ग्रेव्स मिली हैं। अब ये रेजिडेंशियल स्कूल का क्या कंसेप्ट है कनाडा के अंदर? होता यह था कि जब कनाडा में व्हाइट पीपल का राज आया तो इन व्हाइट पीपल ने क्या बोला कि जितने भी एबोरिजिनल पीपल्स हैं ये सैवेज हैं। एबोरिजिनल पीपल्स क्या हो गए? आपको याद होगा कि जब अंग्रेज इंडिया में राज करने आए थे तो छोटा नागपुर प्लेट्यू में, और आप देखोगे जो जहां जहां पे भी इंडिया में ट्राइब्स थी, वो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स पहुंचे, वहां पे ट्राइब्स थी। तो ये जो ट्राइबल लोग थे ना, ट्राइबल पीपल थे ना, ये एबोरिजिनल सैवेज थे। सैवेज मतलब वो लोग जो जानवर मार के खाते हैं, जिनके पास कोई डिसेंसी नहीं है लिविंग की, जो बहुत ही दकियानूसी और पुराने तरीके से रहते हैं, इनको ये अंग्रेज सैवेज बोलते थे। ऐसे ही कुछ इंडिजीनियस लोग कनाडा में भी थे, इनको सैवेज बोला, सैवेज बोला कनाडा की व्हाइट पॉपुलेशन।
और मैं आपको बता दूं, ये लोग कम नहीं, अच्छे खासे हैं भाई, 16-17 लाख हैं ये एबोरिजिनल पीपल्स। तो अब चूंकि इन एबोरिजिनल पीपल्स को सैवेज समझा जाता था, तो कि कनाडा की सरकार क्या करती थी, इस हद तक अनइमोशनल चीजें थी कि इन एबोरिजिनल पीपल्स के बच्चों को इनसे छीन लिया जाता था और ओवरऑल इन बच्चों को रेजिडेंशियल स्कूल्स में रखा जाता था। उन रेजिडेंशियल स्कूल्स की हालत बहुत ज्यादा खराब थी। कनाडा के अंदर आप देखोगे तो 1882 से लेकर 1996 तक 1,50,000 चिल्ड्रन को रेजिडेंशियल स्कूल्स में भेजा गया। इन रेजिडेंशियल स्कूल्स को फेडरल गवर्नमेंट चलाती थी, कैथोलिक चर्च इनको चलाया करता था। क्यों? क्योंकि ये मानना था कि भाई ये जो लोग हैं, एबोरिजिनल लोग हैं, ये सैवेज हैं, इनके साथ इनके बच्चे भी सैवेज हो जाएंगे, बेकार हो जाएंगे, जंगली हो जाएंगे, तो इनके बच्चों को अच्छी एजुकेशन मिलनी चाहिए और इनको रेजिडेंशियल स्कूल में रखा जाता था। और इसी रेजिडेंशियल स्कूलों में, अब तो देखिए रेजिडेंशियल स्कूल सिस्टम खत्म हो गया है, लेकिन इन रेजिडेंशियल स्कूलों में आए दिन कुछ अनमार्क्ड ग्रेव्स मिलती रहती हैं। जैसे कि मैंने बताया कि कोवेसिस फर्स्ट नेशन, जो कि एक इंडिजीनियस ऑर्गेनाइजेशन है, इसको 751 अनमार्क्ड ग्रेव्स मिली एक रेजिडेंशियल स्कूल सस्काचेवन में। फिर ब्रिटिश कोलंबिया के एक रेजिडेंशियल स्कूल में 215 चिल्ड्रन की ग्रेव्स मिली थी, रिमेन्स मिले थे। तो कुल मिला के यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि हजारों लाखों की तादाद में इन बच्चों को जबरदस्ती उनकी फैमिली से छीन के ले जाया गया। अभी सोचिए, आप फैमिली से उनके बच्चों को छीन ले रहे हो और वो बच्चे हजारों की तादाद में कभी लौट के भी नहीं आए। ओवरऑल अगर आप देखोगे तो जब ये सिस्टम के ऊपर सवाल उठाए गए तो 1883 में जो कनाडा के पहले प्राइम मिनिस्टर थे सर जॉन ए मैकडोनल्ड, उसने पार्लियामेंट में खड़े होकर इस चीज को डिफेंड किया। उसने बोला कि इन रेजिडेंशियल स्कूल्स को तो बनाना ही पड़ेगा, नहीं तो ये बच्चे अपने माँ बाप के साथ सैवेज बन जाएंगे, तो जरूरी है कि इन बच्चों को उनके माँ बाप से अलग किया जाए और डिसेंट तरीके से रहना सिखाया जाए। इन रेजिडेंशियल स्कूल्स में ना इन बच्चों को अपने कल्चर की चीजें करने दी जाती थी, ना ही अपनी भाषा बोलने दी जाना चाहती थी, इनका खान पान तक बदल दिया जाता था और बहुतों के खिलाफ तो बहुत प्रकार के अत्याचार भी हुए हैं। बच्चों के खिलाफ किस किस प्रकार के अत्याचार होते हैं मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। लगभग 4000 बच्चे इन रेजिडेंशियल स्कूलों में मर गए हैं टीबी की वजह से, माल न्यूट्रिशन की वजह से, स्कूल में कंडीशंस अच्छी नहीं थी और उसके बावजूद भी ये रेजिडेंशियल स्कूल सिस्टम लगभग 100 साल से भी ज्यादा चला है। लेकिन ऐसा नहीं कि कनाडा ने अपनी गलतियों को माना नहीं। कनाडा कोई टर्की जैसी कंट्री नहीं है या अफ्रीका के डिक्टेटर वाले देश नहीं है। इन्होंने माफी भी मांगी है। 2008 में जो president Stephen Harper, prime minister Stephen Harper थे कनाडा के, उन्होंने एक फॉर्मल अपोलॉजी मांगी इन रेजिडेंशियल स्कूलों के लिए। इनफैक्ट कनाडा की सरकार ने एक ट्रुथ एंड रिकंसीलिएशन कमीशन भी बनवाया, जिसके चलते ये बोला गया कि हिस्ट्री और ये जो रेजिडेंशियल स्कूल सिस्टम था इसका इंडिजीनस कम्युनिटी में क्या इंपैक्ट पड़ा है, इसको प्रॉपरली डॉक्यूमेंट किया जाएगा।
2015 में ये जो कमीशन बनाया गया था ट्रुथ एंड रिकॉन्सिलिएशन कमीशन, इसने ये जो इंडिजीनियस स्टूडेंट्स के अगेंस्ट ये जो आपका रेजिडेंशियल स्कूल वाला सिस्टम चलाया था, इसको कल्चरल जेनोसाइड बोला है। और इस कमीशन ने बोला कि 94 स्टेप्स लेने पड़ेंगे, 94 कॉल्स टू एक्शन दिए ट्रुथ और रिकंसिलिएशन कमीशन में, जिसमें अलग अलग सरकारी और कम्युनिटीज के लेवल पे इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन को कंडक्ट करना, एबोरिजिनल राइट्स और कल्चर्स को कंडक्ट करना, कैथोलिक चर्च को इंस्ट्रक्शंस इशू किए गए कि माफी मांगो, रिकंसिलिएशन की बात की गई और बहुत सारी इंडिजीनियस कम्युनिटीज को आप कह सकते हो कि कंपनसेशन देने की भी यहाँ पे बात की गई। जब जस्टिन ट्रूडो ताकत में आए तो 2015 में, तो उसके बाद इन्होंने इस इंडिजीनियस कम्युनिटी के डेवलपमेंट को और इनके ग्रीवेंसेस को एड्रेस करने को अपना एक एजेंडा बनाया और जस्टिन ट्रूडो ने भी कहीं ना कहीं इनफॉर्मली माफी मांगी है। हालांकि जो वेटिकन है, जो बेसिकली आप कह सकते हो चर्च का हेड है, सेंटर है, जहां से पूरी दुनिया के चर्चेस चलते हैं, अभी भी इस वेटिकन ने इस इंडिजीनियस पीपल के ऊपर हुए अत्याचार के लिए माफी नहीं मांगी है। मोस्ट प्रोबेबली उसका रीजन ये है कि अगर यहाँ के लिए माफी मांग लेंगे तो ओवरऑल धर्म के नाम पे दुनिया भर में बहुत सी जगहों पर अत्याचार किए गए हैं, तो वेटिकन के ऊपर प्रेशर पड़ेगा कि वो बाकी चीजों के लिए भी माफी मांगे, तो फिर वो कहीं ना कहीं प्रेशर में आ जाएंगे, इसलिए उन्होंने यहाँ पे भी माफी नहीं मांगी। बट जरूरी यह है कि कनाडा की सरकार माफी मांग रही है। अब खास बात यह है कि भले ही ये जो ट्रुथ और रिकंसीलिएशन कमीशन है, इसने कल्चरल जेनोसाइड को आइडेंटिफाई किया, ये आइडेंटिफाई किया कि लोगों की जानें गई हैं, लोगों के हालात खराब थे, लेकिन अभी भी कनाडा के अंदर जो इंडिजीनियस ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो ये बोलते हैं कि अथॉरिटीज हाफ हार्टेड तरीके से इंडिजीनियस पीपल की मदद कर रही हैं। ओवरऑल ऐसा बताया जा रहा है कि जितने भी नंबर ऑफ डेड्स को एस्टिमेट किया गया है कनाडा के अंदर, इंडिजीनियस पीपल के डेथ्स को एस्टिमेट किया गया, एक्चुअल नंबर ऑफ डेथ्स उससे बहुत ज्यादा है, एक्चुअल नंबर ऑफ अब्यूजेस उससे बहुत ज्यादा है। अभी भी गवर्नमेंट को इंडिजीनियस ऑर्गेनाइजेशंस की मदद करनी चाहिए अनमार्क्ड ग्रेव्स को आइडेंटिफाई करने में और नई अनमार्क्ड ग्रेव्स जो अब तक नहीं मिली हैं उनको और ढूंढने में, और रेजिडेंशियल स्कूलों के अंदर क्या-क्या चलता था इसके ऊपर और इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। और ज्यादा पुरानी बात नहीं है, 1996 तक तो ये सिस्टम कनाडा में चला ही है। प्लस रिकंसीलिएशन कमीशन ने बहुत सारे और भी रिकमेंडेशंस दिए हैं जिनको अब तक कनाडा में इंप्लीमेंट नहीं किया गया, जैसे कि जो भी रेपरेशंस और कंपनसेशन इन इंडिजीनियस कम्युनिटी को देने की बात की गई है, बहुत से रेपरेशंस और कंपनसेशन अभी के लिए नहीं दिए गए हैं, तो उनको प्रोएक्टिव स्टेज में देने की जरूरत है। तो ओवरऑल जो भी अच्छे स्टेप्स रिकमेंड किए हैं रिकंसिलिएशन कमीशन ने, उनको अर्जेंट बेसिस पे इंप्लीमेंट करना, at the same point of time जो भी अनडॉक्यूमेंटेड फिगर्स हैं उनको सामने लेके आना, और ओवरऑल इंडिजीनियस कमीशंस जो भी काम कर रहे हैं आपके कनाडा के अंदर उनकी और मदद करना अथॉरिटीज के द्वारा, ये सब चीजें अभी करनी बाकी हैं, ऐसा यहाँ पे इंडिजीनियस ऑर्गेनाइजेशंस बोल रहे हैं। और अगर कनाडा जैसी कंट्री है तो कहीं ना कहीं कुछ होगा ही बाकी दुनिया भर के। देखिए कनाडा आज की डेट में आप देखोगे तो ह्यूमन डेवलपमेंट की फील्ड में बहुत ज्यादा आगे है, ओके, और वहां का जो पास्ट है वो भी काला है। तो ओवरऑल समझ सकते हैं कि जो हमारी हिस्ट्री है, अगर ह्यूमन राइट्स की बात की जाए तो उसमें बहुत ज्यादा काली है।
Next, a death foretold, there is a pattern of institutional operations behind the demise of Father Stan Swamy. देखिए, बड़ा ही बुरा अंत हुआ मिस्टर फादर स्टैन स्वामी का। कल मैंने करंट अफेयर्स में भी इनके बारे में बताया था। पार्किंसन डिजीज था, चौरासी साल के जेजुइट प्रीस्ट थे, जेल में बंद थे। इनको जेल में क्यों बंद किया गया? अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट के इनके ऊपर चार्ज लगाए गए थे और ऐसा बोला गया कि भाई ये माओइज्म के कॉज के साथ एसोसिएट कर रहे थे और सरकार के अगेंस्ट बात कर रहे थे, मतलब एक माओइस्ट प्लॉट में ही इन्वॉल्व थे और सरकार को ओवरथ्रो करने की कोशिश कर रहे थे। अब इल्जाम सही है गलत है, इस बात को डिसाइड करना कोर्ट का काम है, उसके ऊपर हम अपने कमेंट्स नहीं देंगे। एज अ सिविल सर्वेंट आपका यही एटीट्यूड होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, किसी के ऊपर इल्जाम लगा, अब बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि नहीं इसने इल्जाम किया। मैं आपको एक चीज बताता हूँ, सिविल सर्वेंट का एटीट्यूड क्या होना चाहिए। आप लोग कल की डेट में आईपीएस बनोगे तो मान लीजिए आपसे किसी ने कुछ बोला कि यार ये आदमी बहुत गंदा है, इसने रेप किया है, ठीक है, एक इंसान के ऊपर रेप का चार्ज लगा, इसने रेप किया है और बहुत सारे लोग बोल रहे हैं इसने रेप किया है, लेकिन आप एज अ सिविल सर्वेंट किसी के ऊपर कोई भी इल्जाम लगे, चाहे रेप का चाहे मर्डर का, उसको प्राइमा फेसी मानोगे नहीं। अगर कोई दूसरा बोल रहा है कि इसने किया है तो आप ये नहीं मानोगे जब तक आप खुद उस चीज की जांच पड़ताल नहीं कर लेते, जब तक आप खुद उस चीज को एश्योर नहीं कर लेते, जब तक आपके पास खुद उसके प्रॉपर साक्ष्य नहीं आ जाते, तब तक आप अपना कोई प्रेजुडाइज, तब तक आप अपना कोई व्यू पॉइंट किसी भी इंडिविजुअल के लिए नहीं बनाओगे। ये एटीट्यूड आप सब लोग अपने अंदर इम्बाइब करना शुरू कर दो, ये सिविल सर्वेंट के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आप एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट पे जाओगे इस प्रकार का एटीट्यूड आपके अंदर होना चाहिए। सिर्फ लोगों के भड़कावे में आके बातों को मान लेना, ये एटीट्यूड आपका बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। ओके, और सबसे खास बात यह है कि जब भी किसी पर्टिकुलर इंसान को कन्विक्ट किया जाता है पुलिस के द्वारा तो उसके ऊपर जुडिशियल प्रोसीडिंग चलती है, तो वो गलत है या सही है इस चीज को डिसाइड करने की लीगल अथॉरिटी केवल जुडिशरी के पास है। तो हमें जुडिशियल स्टैंड के हिसाब से चलना चाहिए। बट इंडिया में प्रॉब्लम बस इतनी है कि जुडिशियल प्रोसेस बहुत डिले है, इसके चलते कहीं ना कहीं अत्याचार और फ्रस्ट्रेशन वाली बात आ जाती है। अगर हमारे यहाँ पे जुडिशियल प्रोसेस सही होता, अब जैसे ये भीम कोरेगांव इंसिडेंट दो हज़ार अठारह, दो हज़ार सत्रह दिसंबर 2018 जनवरी में हुआ था, अभी तब से देखो तो आप एक तीन साल से ज्यादा बीत चुके हैं, अब तक तो भाई केस का डिसीजन आ जाना चाहिए था, अब तक केस का डिसीजन ही नहीं आया, सुनवाई चली रही है और फादर स्टैन स्वामी भाई अपना चले गए। जेजुइट प्रीस्ट थे, इन्होंने काफी अच्छे काम भी किए हैं, आदिवासी एक्टिविज्म किया है इन्होंने, आदिवासी के लिए काफी सारा काम किया है। इनको यूएपीए के अंदर बंद किया गया था। जब ये जेल में बंद थे बहुत बार इनकी बेल पिटीशन रिजेक्ट की गई है। इनकी जेल में तबीयत काफी खराब हो रही थी, लेकिन इनकी बेल एप्लीकेशन को तब भी कंसीडर नहीं किया गया, उसके प्रति कोई भी सिंपैथी नहीं दिखाई गई। इनका केस ऐसा बताया जा रहा है इस आर्टिकल में कि it was a fit case for bail, और पहले भी द Hindu editorial में फादर स्टैन स्वामी की अक्सर कर बात होती रही है। बजाय इसके चूंकि ये यूपी यूएपीए के अंदर चार्ज किया गया था, इनको बेल नहीं दी गई।
ओके, जुडिशरी ने इनको हॉस्पिटलाइजेशन की परमिशन दी और वो तो देखी देनी नहीं पड़ेगी। अभी किसी की हालत बहुत ज़्यादा खराब है, 80 से 90 साल के बीच का है वो, तो कहीं ना कहीं उसको हॉस्पिटलाइजेशन की परमिशन देनी पड़ेगी, बट बेल पिटीशन इनकी लगातार रिजेक्ट की है। और यहाँ पे ऑथर नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के ऊपर इल्जाम डाल रहा है कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की वजह से यहाँ पे फादर स्टैन स्वामी को बेल नहीं मिल पाई। अच्छा, यहाँ पे एक और कंपैरिजन दिया जा रहा है। यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि वरवर राव करके एक इंडिविजुअल है, ये भी एक एल्डरली को एक्यूज थे भूम गांव वाले केस में ही, इनको इंटरिम बेल दे दी गई थी on grounds of sickness, advanced age, infirmary and infirmity in health condition. तो जब वरावर राव को बेल मिली थी और उनकी तबीयत खराब थी, तो कहीं ना कहीं इस ग्राउंड पे मिस्टर स्टैन स्वामी को भी बेल मिलनी चाहिए थी, बट नहीं मिल पाई। तो सिमिलरली प्लेस्ड कंडीशन में एक दूसरे इंसान को बेल मिल रही है और स्टैन स्वामी को नहीं मिली, तो ये क्या है? This is a systematic and institutional failure that another under trial placed in similar circumstances did not get the benefit of this human approach. तो एक को बेल मिल रही है, एक को बेल नहीं मिल रही है, ये एक प्रकार का इनइक्वल ट्रीटमेंट है, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। ठीक है, फिर आप देखो कि जैसे कि फॉर एग्जाम्पल हाई कोर्ट में बेल प्ली आ गई, ओके, और हाई कोर्ट ने उस बेल प्लिया पे एक्शन के लिए नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी से रिपोर्ट मांगी, रिपोर्ट आने में 2 महीने लग गए। अभी इस केस में 2 महीने तक पेंडिंग पड़ी रही बेल पिटीशन किसकी? मिस्टर स्टैन स्वामी की। तो ये तो गलत है ना, एक इंसान जो हेल्थ कंडीशंस के बेसिस पे बेल मान रहा है, जिसकी तबीयत खराब है और उसमें इतना समय लग रहा है, इसको यहाँ पे पॉइंट आउट किया जा रहा है। अब इन्होंने सही किया या गलत किया वो एक अलग बात है, बट तबीयत खराब थी तो बेल मिलनी चाहिए थी, ऐसा यहाँ पे ऑथर बोलने की कोशिश कर रहा है। Overall unlawful activities prevention act के अंदर ये रिस्पॉन्सिबल थे या नहीं थे, भीम कोरेगांव केस में एग्जैक्टली क्या हुआ, एल्गार परिषद वाला जो इवेंट है ये मैंने सब आपको कल बताया था। क्या सच में स्टैन स्वामी माओइस्ट प्लॉट करके, जिसमें lawyers, activist, human right defenders बहुत सारे लोगों को अरेस्ट किया गया, ये क्या सच में गवर्नमेंट को ओवरथ्रो करने की कोशिश कर रहे थे? इन सब चीजों की प्रॉपर इंक्वायरी होनी चाहिए। यहाँ पे सिर्फ सिस्टमैटिक या गवर्नमेंटल फेलियर नहीं है, यहाँ पे हमारी जुडिशरी का भी फेलियर है। बहुत लंबा समय लग जाता है केसेस की इंक्वायरी करने में, ठीक है ना, विटनेसेस को एग्जामिन करने में, और विटनेसेस की तादाद भी तो हजारों में होती है। एनआईए अपनी चार्जशीट में एक नहीं सौ सौ हजार हजार विटनेसेस डालते हैं। अब होता है, मैं आपको कोर्ट इंक्वायरी बताता हूँ। कोर्ट इंक्वायरी बहुत पेन्सटेकिंग होती है। क्या होता है कि जब कोई भी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, जैसे यहाँ पे एनआईए है, कभी-कभी पुलिस होती है, ये लोग अपनी चार्जशीट जब फाइल करते हैं उसमें बहुत से विटनेसेस का नाम लिखते हैं। अब क्या होती है, कोर्ट इन विटनेसेस को डेट होती है कि आओ। अभी इन विटनेसेस का वकील आके बोलता है इसको ये तबीयत खराब हो गई, इस घर में ये प्रॉब्लम हो गई, ये नहीं आ पाएगा, अगली डेट दे दीजिए मिलॉर्ड, फिर अगले डेट पे कोई दूसरा गायब हो गया वो दे दीजिए मिलॉर्ड, तो उसके चलते केस आगे खींचता चला जाता है। 2018 से लेकर 2021 हो चुका है, अभी तक सारे विटनेसेस को यहाँ पे क्वेश्चन भी नहीं किया गया और ये बहुत कॉमन है हमारे देश की जुडिशरी में, इसलिए केसेस आगे खींचते जाते हैं। कभी-कभी तो कुछ लोगों के जब नंबर आते हैं उनकी मौत हो चुकी होती है। तो ये सिस्टमैटिक फेलियर है, इंस्टीट्यूशनल फेलियर है। नियम कानून तो यूएपीए सही है या नहीं है उसके ऊपर तो देखो जुडिशरी बात करेगी करेगी, बट एक्चुअली में जो डीलिंग है यहाँ पे जुडिशरी की और सरकार की, इसको क्रिटिसाइज कर रहा था ऑथर।
ओके, नेक्स्ट बात करेंगे unpacking China's game plan. It is upgrading defense structure in the defense infrastructure in the Tibetan Plateau to nullify the disadvantages that its air power has vis-a-vis India. देखते हैं यहाँ पे क्या बात बताई जा रही है। यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि भाई देखिए एविएशन वेबसाइट्स पे ये बातें हो रही हैं कि तिब्बत में एविएशन इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत तेजी से बन रहा है। जी हाँ बिल्कुल, ऑलरेडी रोड और रेलवे नेटवर्क तो तिब्बत में बनाया ही है चाइना की सरकार ने। हम भी अपने साइड पे रोड नेटवर्क तगड़े तरीके से बना चुके हैं, रेल नेटवर्क बनाने की कोशिश कर रहे हैं। अब यहाँ पे ऐसा बोला जा रहा है कि तिब्बत में चाइना एयरफील्ड्स को अपग्रेड कर रहा है, हार्डन एयरक्राफ्ट शेल्टर्स बना रहा है, नए रनवेज बना रहा है, अंडरग्राउंड स्टोरेज और टनलिंग बना रहा है। ये सब कहीं ना कहीं चाइना कर रहा है और ये साफ-साफ सैटेलाइट फोटोज में इंडिया को डेली बेसिस पे नजर आ रहा है। अब यहाँ पे कुछ सवाल उठते हैं। पहला सवाल ये उठता है कि ईस्टर्न लद्दाख में क्या सच में टेंशन्स को शांत करना चाहता है चाइना? क्योंकि at one point of time हम लोग डिसएंगेजमेंट की बात करते हैं, डिसएंगेजमेंट हुआ नहीं है, तो प्रोक्रेस्टिनेट कर रहा है कहीं ना कहीं चाइना, बातचीत के थ्रू चीजों को डिले कर रहा है और at the same point of time अपने यहाँ पे ये कंस्ट्रक्शंस कर रहा है। तो इसका क्या मतलब हुआ? अगर चाइना को सच में इश्यूज को सॉर्ट आउट करना है, सब कुछ पीसफुली हैंडल करना है, तो इस प्रकार के इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाने की क्या जरूरत है? दूसरी चीज, कहीं इंडियन एयरफोर्स के सामने पास जो टैक्टिकल एडवांटेज है उसको नलीफाई करने की तो कोशिश नहीं कर रही है P L A A F, people liberation army की एयरफोर्स। इसको यहाँ पे बहुत ढंग से हम लोग बात करेंगे। अगर आप देखो तो 2020 में चाइना ने अपना ये जो पैक्ट था, इतने लंबे समय से जो peaceful line of actual control था, इस पीस को तोड़ा क्यों? इसके ऊपर एक बहुत लंबे समय से बातचीत है, बहुत सारे लोग अलग-अलग व्यू पॉइंट्स देते हैं। मेन व्यू पॉइंट यही है कि शायद एक पावर गेम या फिर कह सकते हैं मसल फ्लेक्सिंग एक्सरसाइज कर रहे थे जी जिनपिंग। जी जिनपिंग को लगा कि जिस प्रकार से पहले वो कंट्रीज को पुश बैक करते हैं, वो यहाँ पे भी चाइना को, इंडिया को पुश बैक करेंगे और इंडिया पीछे हट जाएगा। लेकिन बीजिंग को ये देख के काफी आश्चर्य हुआ कि इंडिया ने अपना ग्राउंड यील्ड नहीं किया। इनफैक्ट बीजिंग को बहुत तगड़ा धक्का लगा जब साउदर्न पैंगोंग सो के इलाके में हम लोग काला टॉप की पहाड़ियों में चढ़ के बैठ गए और जो चाइना का मोल्दो गैप पॉइंट था वो खतरे में आ गया। ओवरऑल ये आपकी काला टॉप की पहाड़ियां हैं, बीच में पैंगोंग सो है और इधर जो चाइनीज सेटलमेंट्स थे नीचे पे, उनके ऊपर हमारे जवान बंदूक ताने बैठे थे। तो इसको देख के चाइना ने बहुत दिमाग से गेम खेली। चाइना ने क्या कहा? चाइना ने ये बोला कि ठीक है भाई, हम कहीं ना कहीं पैंगोंग सो से रिट्रीट कर रहे हैं, आप भी काला टॉप से हटो। और ये डिसएंगेजमेंट हुआ और जब उस समय पे डिसएंगेजमेंट हो रहा था तो न्यूज मीडिया में कवर किया जा रहा था कि बाकी दौलत बेग ओल्डी, देपसांग प्लेन से भी तुरंत ही डिसएंगेजमेंट हो जाएगा, बट बाकी जगहों पे डिसएंगेजमेंट नहीं हुआ है। कुल मिला के यहाँ पे चाइना कुछ टाइम को बाय आउट करने की कोशिश कर रहा है। ओके, टाइम को बाय आउट क्यों कर रहा है? क्योंकि ओवरऑल इंडियन, इंडिया का जो स्टैंड है इस आपके पूरे स्टैंड ऑफ में, उस पे एक एडवांटेजियस पोजीशन इंडिया को इंडियन एयरफोर्स की फायर पावर की वजह से मिली हुई है। और फायर पावर के रिस्पेक्ट में एयर इंफ्रास्ट्रक्चर के रिस्पेक्ट में कहीं ना कहीं चाइना डिसएडवांटेज पे। तो बेसिकली यहाँ पे यही बोला जा रहा है, this firmness was backed by deterrent IAF fire power and it was clear to Chinese that they were on a weak wicket. कहने का मतलब ये है कि पैंगोंग सो के इलाके में इंडिया ऊपर चढ़ के बैठा था, इंडिया के ऊपर पूरे चांसेस थे कि चाइना अटैक कर सकता था, तब भी इंडिया डिफिएंट बैठा। तो उसका रीजन ये है कि इंडियन फोर्सेस को ये पता था जैसे ही चाइनीज अटैक करेंगे इंडियन फोर्सेस भी आपकी रोल में आ जाएंगी। और इस पूरे स्फीयर में इंडिया एडवांटेज पे था एयरफोर्स के मामले में। इंडिया एडवांटेज पे क्यों था और चाइना वीक क्यों था, इसकी बात करते हैं। नो डाउट हमारी एयरफोर्स के पास हाई स्ट्राइक पोटेंशियल है। हमारे एयरक्राफ्ट्स के लिए बहुत सारे एयरफील्ड्स हैं हमारे साइड पे लद्दाख में, फुटहिल्स ऑफ हिमालय में बहुत से एयरफील्ड्स बना रखे हैं इंडिया ने। और कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे तो जैसे आप चाइनीज साइड पे जाओगे तिब्बत में, एकदम से जो हाइट है वो बढ़ती है। तिब्बत एक पठार है, एक प्लेट्यू है, आपको मालूम है। और हमारी तरफ पे जो एयरफील्ड्स हैं वो लो एटीट्यूड्स पे हैं। तो जब वो लो एटीट्यूड्स पे हैं तो लो एटीट्यूड्स पे जब प्लेन टेक ऑफ करता है ना, तो वो ज्यादा वजन के साथ टेक ऑफ कर सकता है। और जब हाई एल्टीट्यूड की बात करती है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप तिब्बतन एयरफील्ड की बात करोगे तो वो 10,000 फीट की ऊंचाई पे है। 10,000 फीट की ऊंचाई पे पीपल लिबरेशन आर्मी का जब एयरक्राफ्ट उड़ेगा ना, तो वो ज्यादा भार के साथ नहीं उड़ सकता है, क्योंकि आपको पता होता है कि 10,000 फीट की ऊंचाई पे जो हवा होती है वो बहुत पतली होती है। और ओवरऑल इस हवा के अगेंस्ट एक प्लेन को उड़ा पाना, वो भी बड़े भार के साथ, वो मुश्किल है। प्लस तिब्बत में जो चाइनीज एयरफील्ड्स हैं वो काफी कम हैं, एक दूसरे से काफी दूर हैं, म्यूचुअली सपोर्टिव नहीं है। प्लस डिफेंस स्ट्रक्चर एयरफोर्स के बहुत कम है आपकी चाइना की तरफ पे। तो नो डाउट अगर आप आर्मी के बेसिस की बात करो, अगर आप रोड और रेल इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करो, तो तिब्बत के साइड पे वो बहुत स्ट्रांग है, लेकिन उनका एविएशन इंफ्रास्ट्रक्चर कमजोर था और ये बात चाइना को, चाइना को पता थी। तो बेसिकली यहाँ पे इंडियन एयरफोर्स के रिस्पेक्ट में चाइनीज एयरफोर्स एडवांटेज भी थी। यहाँ पे बात इस चीज की नहीं है कि चाइना के पास कितने हाई लेवल के और एडवांस लेवल के जहाज हैं। डेफिनेटली चाइना की जो एयरफोर्स के फाइटर जेट्स हैं उनकी काबिलियत इंडिया के फाइटर जेट से ज्यादा है, लेकिन जो उनका एविएशन इंफ्रास्ट्रक्चर है तिब्बत में वो कमजोर है। और इस इंफ्रास्ट्रक्चर को सुधारने के लिए चाइना को समय चाहिए था, कम से कम 2 साल का समय चाहिए था। इस आईएएफ के पास ये जो एडवांटेज था, एसिमेट्री थी, इसके लिए चाइना को अपने साइड पे तिब्बत में अपने एयरफील्ड को और अपने एयर डिफेंस इंफ्रास्ट्रक्चर को अपग्रेड करना था और इसके लिए कम से कम 2 साल चाहिए था। इसलिए चाइना को यहाँ पे नेगोशिएट करने के लिए समय चाहिए था, बात करने के लिए समय चाहिए था और उसके लिए उसको एक टैक्टिकल पॉज चाहिए था। और वो टैक्टिकल पॉज उसको किसके थ्रू मिला? पैंगोंग सो का जो डिसएंगेजमेंट था उसके थ्रू मिला। आपको पता है कि चाइना और इंडिया के बीच में जो क्लैशेस पॉइंट है वो बहुत सारे हैं। हुआ क्या है? हुआ सिंपल ये है कि पहले एक मार्क टेरिटरी हुआ करती थी। अगर मान लीजिए इधर चाइना है, इधर इंडिया है, तो इंडिया वाले फोर्सेस भी इस इलाके में पेट्रोलिंग करते थे, चाइना वाले फोर्सेस भी इस इलाके में पेट्रोलिंग करती थी। चाइना का एम ये था कि जितना अनमार्क्ड एरिया था ये पूरा इलाका चाइना यहाँ तक बाउंड्री खिसका दे, मतलब चाइना जो यहाँ था वो यहाँ पे आके बैठ के परमानेंट गेड़ा डाल के बैठ जाए और इंडियन फोर्सेस को यहीं रिस्ट्रिक्ट कर दे। तो ये जो अनमार्क्ड टेरिटरी थी, इंडिया बोलता था उसकी, चाइना बोलता था उसकी। चाइना इस अनमार्क्ड टेरिटरी के अंदर घुस आया और बोल दिया पूरी हमारी। पैंगोंग सो में करने से ही इंडिया ने रोक दिया, कहीं ना कहीं गलवान वैली में भी रोका। अब गलवान वैली को लेकर बहुत ज्यादा आप कह सकते हो कि इश्यूज हैं, कुछ लोगों को क्लियर नहीं हो पा रहा है कि गलवान वैली में चल क्या रहा है एक्चुअली में। अब देखिए ये आपको दिख रही है गलवान वैली। इस गलवान वैली में आपको यहाँ पे बीच में श्योक नदी बहती दिख रही है। इधर इंडिया का दौलत बेग ओल्डी सेक्टर है। अब ये यहाँ पे गलवान नदी है, ये श्योक नदी है। इस जगह पे आप देखोगे कि कहीं ना कहीं क्लैश हुए थे जहां हमारे 20 जवान शहीद हुए थे। अब प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि यहाँ पे ऐसा बताया जा रहा है कि इंडियन फोर्सेस हैं और उसके पीछे की तरफ आपकी चाइनीज फोर्सेस हैं। कुछ दिन पहले एक सोशल मीडिया ऑर्गेनाइजेशन पे यह बोला गया कि चाइना ने अपने ट्रूप्स को यहां डिप्लॉय कर रखा है और इंडियन फोर्सेस को श्योक नदी के पीछे ढकेल रखा है। तो एग्जैक्टली तो देखिए अब यही मानना है कि गलवान वैली के अंदर हमारी इंडियन फोर्सेस यहां बैठी हुई हैं और चाइनीज फोर्सेस इसके पीछे की तरफ बैठी हुई हैं। बट एक्चुअल में वहां पे ग्राउंड लेवल पे क्या हो रहा है किसी को पता नहीं है। ये वही जगह है जहां पे हमारे 20 जवान शहीद हुए हैं और यहाँ पे डिसएंगेजमेंट हो चुका है। ये इंडियन साइड ऑफ एलओसी है तो यहाँ तक का तो पूरा इलाका हमारा है ना, बट थोड़ा बहुत तो चाइनीज फोर्सेस अंदर घुस आई हैं। बट फिर भी शायद अगर हमारी फोर्सेस यहाँ पे भी हैं तो हम लोग बहुत ज्यादा डिसएडवांटेज पे नहीं है। ओके, ओवरऑल होगा ये कि अगर श्योक नदी के पीछे खींच गए हम लोग, और अगर ये बात बिल्कुल सही है कि चाइनीज डिप्लॉयमेंट्स यहाँ पहुंच गए हैं और हम लोग को श्योक नदी के पीछे धकेल दिया है, तो चीजें प्रॉब्लमेटिक है। एक्चुअली में पता ही नहीं चल पा रहा है कि यहाँ पे एग्जैक्टली इंडिया की फोर्सेस हैं कहाँ पे, क्योंकि ये काफी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है तो पब्लिक डोमेन में ऑब्वियसली बात है इसको रिलीज नहीं किया जाएगा। और रही बात पैंगोंग सो में, तो पैंगोंग सो में हम लोग डेफिनेटली एडवांटेज पे थे। उस एडवांटेज को कहीं ना कहीं चाइना ने रोक दिया। चाइना पैंगोंग सो में पीछे की तरफ चला गया, डिसएंगेज कर लिया उसने, और उसने इंश्योर किया कि इंडियंस भी काला टॉप से नीचे उतर जाएं, तो इंडियंस काला टॉप से नीचे उतर गए। तो ये जो एक टैक्टिकल एडवांटेज वाला पॉइंट था इंडिया के पास, इसको इंडिया ने खो दिया। हालांकि इंडिया ने खोया नहीं। इन डिस्कशंस के दौरान चाइना ने बोला है कि हाँ भाई हम पीछे हटेंगे, हम डिसएंगेज करेंगे। कहां से डिसएंगेज करेंगे? तो आपका ये दौलत बेग ओल्डी और बाकी जगहों से हम डिसएंगेज करेंगे। बट चाइना में एक्चुअली में डिसएंगेज किया नहीं वहां पे। उसके चलते अब इंडियन जो खेमा है उसमें थोड़ी टेंशन है। टेंशन क्या है कि चाइना लगातार एविएशन इंफ्रास्ट्रक्चर बनवा रहा है। ओके, लगातार वो एविएशन इंफ्रास्ट्रक्चर क्यों बना रहा है? वो इसलिए बना रहा है ताकि जो जो पोजीशंस उसने एडवांटेज में ले ली हैं उनको वो छोड़ना नहीं चाहता है। ओके, पैंगोंग सो में तो एक लिमिट से आगे वो आगे आ नहीं पाया, डिसएंगेज करा दिया। गलवान वैली में भी कहीं ना कहीं हमारी फोर्सेज ने उसको डिसएंगेज कर दिया।
लेकिन बाकी जितने आप कह सकते हो विंटेज पॉइंट, बाकी जितने एडवांटेज वाले पॉइंट हैं चाइना के पास, जितनी भी और जगहों पे आपका क्लैश चला है, वहां पे अपने एडवांटेज को चाइना नहीं छोड़ना चाहता। इसीलिए वो तिब्बत में अपनी एयरफोर्स को इतनी स्ट्रांग तरीके से डेवलप कर रहा है ताकि कल की डेट में जो आईएमएफ के पास एडवांटेज है, जो एसिमेट्री है, वो चली जाए। तो प्रॉब्लम यहां पे यह है कि एक बार चाइना ने अपनी इस Air power को डेवलप कर लिया, एयर इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप कर लिया, और उसके बाद मान लीजिए eye ball to eye ball posture में कोई भी अग्रेसिव इवेंट होता है और लड़ाई छिड़ती है, तो ऐसे केसेस में ये जो आईएफ, आईएएफ का एडवांटेज था ना, ये एडवांटेज चला जाएगा। और सुनने में तो ये भी आया था कि एस फोर हंड्रेड मिसाइल सिस्टम्स को डिप्लॉय कर दिया था चाइना ने लद्दाख में। वो अलग बात है कि जैसे ही इंडिया के पास रशिया से एस फोर हंड्रेड आएगी, सबसे पहले वो यहीं लद्दाख के इलाके में डिप्लॉय की जाएगी। तो कुल मिला के हालात लद्दाख में काफी अच्छे हैं नहीं। ये अलग बात है कि अब हम लोग ज्यादा पॉपुलर कल्चर में और बहुत ज्यादा डेली मर्रा के डिस्कशंस में लद्दाख की बात नहीं कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग बाकी चीजों में बहुत परेशान हैं। आप देखिए कि इंडिया में सेकेंड वेव ऑफ इन्फेक्शन आई, कितना लोग परेशान हो गए, तो हम उसी चीजों में फंसे हुए हैं। अब ऐसा नहीं है कि हमारी जो Air power है वो बाद में चाइना के साथ कॉम्पीट नहीं कर पाएगी, बिल्कुल कॉम्पीट कर पाएगी। उन्नीस सौ बासठ में जब हम जंग हारे थे, बड़े आश्चर्य की बात थी कि आईएएफ ने इंटरवीन ही नहीं किया था। इस बार आईएएफ पूरी तैयार है, जगुआर हो, मिराज हो, सुखोई हो, और अब तो रफाल भी है हमारे पास, छत्तीस रफाल आ जाएंगे, हो सकता है आगे आने वाले समय में और आ जाएंगे। तो इंडिया ने क्लियर कट सिग्नल दे दिया है चाइना को कि अगर हम पे अटैक करोगे तो हम भी तुमको नुकसान पहुंचाएंगे और भयंकर नुकसान पहुंचाएंगे, इसलिए हमसे मत भिड़ो। ये बात इंडिया ने क्लियर कट चाइना को बता दी है। लेकिन चाइना के जी जिनपिंग के लिए भी चीजें बहुत डिफीटिंग हो गई हैं। जितना भी वो थोड़ा बहुत आगे आए हैं, अगर वो पीछे चले जाएंगे तो ये उनके लिए ह्यूमिलिएशन की बात होगी उनके देश में। इसलिए वो जितना आगे आए हैं वहां पे तो टिकना चाहते हैं। और इंडिया का यही मेन चीज है कि स्टेटस को एंटे को रिस्टोर करो, जो मई 2020 अप्रैल 2020 में हालात थे वो रिस्टोर करो। वो रिस्टोर चाइना करना नहीं चाहता है। और इस छोटे से इलाके के लिए कल की डेट में जंग छिड़ जाती है तो हमारी आईएएफ एडवांटेज पे रहेगी कब तक? जब तक चाइना अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड नहीं कर लेता। एक बार चाइना ने अपना एविएशन इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड कर लिया, हमारे पास वो एडवांटेज भी चला जाएगा। तो this is the time to act now, ऐसा मनमोहन बहादुर बोल रहे हैं। लेकिन अब आप समझिए क्या एक्ट करेगी भारत सरकार और क्या एक्ट करेगी हमारी आर्मी। क्या हम अटैक बोल दें चाइना के ऊपर? आप सोचिए कितना ज्यादा पॉलिटिकली डिफीटिंग हो जाएगा चाइना के ऊपर सीधे सीधे अटैक कर देना। तो इसका बैक एंड में हमारे जो आर्म्ड फोर्सेस के कमांडर्स हैं और एयरफोर्स हैं वो सॉल्यूशन निकालने की कोशिश कर रहे होंगे। हम लोग यहाँ बैठ के एज एन इंडियन टेंशन लेते हैं, बट नो डाउट जो हमारी आर्मी डिप्लॉय है, जो हमारी एयरफोर्स डिप्लॉय है, वो डेली बेसिस पे चीज़ों को मॉनिटर कर रहे हैं। बहुत काबिल और बहुत आप कह सकते हैं स्ट्रांग लोग हैं। डेफिनेटली हमारे पॉलिटिकल लीडरशिप के ऊपर भी बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। आगे आने वाले समय में क्या होगा देखते हैं। अभी चाइना जैसी कंट्रीज, ऐसी कंट्रीज जिनको यूएसए पुश बैक नहीं कर पा रहा है, तो इनके साथ डील करना सच में एक्चुअली में बहुत मुश्किल है, खासकर तब जब एक डिक्टेटर उसके ऊपर राज कर रहा हो।
तो we can just hope for the best कि आगे देखते हैं क्या होता है। आई होप आपको इस पर्टिकुलर एडिटोरियल में मजा आया हो दोस्तों। Thank you for watching. अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। Have a great day, good bye. ज्यादा से ज्यादा साथ लोग, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। थोड़ा लेट हो गया, रियली सॉरी। कोशिश करूंगा कि मैं साढ़े दस बजे तक एग्जैक्ट और हो सके तो दस बजे तक आपको ये वीडियो लेक्चर प्रोवाइड करने की कोशिश करूँ। Have a great day.